हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Judicial exam watcher चैनल से मैं राजेश कुमार सोनी। हम लोग प्रॉब्लम हल कर रहे हैं ipc से। तो देखते हैं आज की प्रॉब्लम क्या है हमारे पास। आ, बड़ी अच्छी प्रॉब्लम है, कंफ्यूजन होता है ऐसी प्रॉब्लम्स में, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आपको कंफ्यूजन ना हो। हम लोग एनालाइज करेंगे तब आपका कंफ्यूजन आज के बाद नहीं होगा। चलिए देखते हैं। ए बी से गंभीर और अचानक प्रकोपन मिलने पर सआशय सी की मृत्यु कारित कर देता है। शब्दों पर ध्यान देना है कि ये तो पता है कि चलो बी से गंभीर और अचानक प्रकोपन मिला उसको, लेकिन सी की मृत्यु सआशय कारित कर देता है। सआशय सी की मृत्यु कारित कर देता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि सी बी का भाई है, ये सी बी का भाई है, तो ए ने कौन सा अपराध किया? जुडिशियल माइंड आपको यूज करना है, आपको पता चल जाएगा। देखिए, गंभीर और अचानक प्रकोपन बी से मिला, इससे मिला, और वो मृत्यु किसकी कारित करता है? सी की कारित करता है, वो भी साहस है, साहस कारित करता है। तो अब आपको बताना है इन्हें क्या, कौन सा अपराध किया। चार हम देख लेते हैं, इन पर बात करेंगे। तो हत्या का अपराध कारित किया, या घोर उपहति का अपराध कारित किया, या फिर आपराधिक मानववध का जो हत्या की कोर्ट में नहीं आता, क्या इसका अपराध किया, या फिर हत्या के प्रयास का। तो देखिए जो लास्ट वाला ऑप्शन है वो तो खत्म हो गया, क्योंकि यहां तो मृत्यु कारित ही कर दिया, तो हत्या का प्रयास होने का कोई मतलब ही नहीं होता है। ठीक है, चूंकि मृत्यु कारित हुई है इसलिए घोर अप-, घोर उपहति भी नहीं हो सकती। तो दो तो आपके चले गए, बचे आपके पास दो। अब यहां पर इन्हें अपराध किया है या तो हत्या का या आपराधिक मानववध का, जो हत्या की कोर्ट में नहीं आता है, इसमें आपको डिसाइड करना है, और कंफ्यूजन आपको इन दो के बीच ही होगा। तो ये कंफ्यूजन दूर करने के लिए अभी हम देखेंगे sec 300 ipc का, उसका एक्सेप्शन देखेंगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा। लेकिन यहां अगर आपको एक शब्द मिल रहा है सआशय, अगर ये शब्द मिल रहा है तो फिर आप हत्या का अपराध किया उसने, इस पर टिक करेंगे, ना कि आपराधिक मानववध का, जो कि हत्या की कोर्ट में नहीं आता, इसको आप टिक नहीं करेंगे ऐसी कंडीशन में, क्योंकि सी की मृत्यु उसने सआशय कारित की है। और ध्यान रखने की बात है कि प्रकोपन बी के द्वारा दिया गया है ए को, सी ने कोई प्रकोपन नहीं दिया, लेकिन सआशय सी की ही मृत्यु उसने ए ने कारित की है, इसलिए सीधा सीधा उसने हत्या किया है। अच्छा, अब ये बात हम कैसे कह सकते हैं, अपनी बात की हम पुष्टि कैसे करें? तो आपको देखना है सेक्शन 300 का एक्सेप्शन, और वो भी फर्स्ट एक्सेप्शन देखना है, जिसमें यह कहा गया है कि प्रकोपन जिस व्यक्ति द्वारा मिला है हत्या भी उसी की की जानी चाहिए, तभी आपको धारा 300 के अपवाद, प्रथम अपवाद का लाभ मिलेगा। दूसरी बात, अगर जिस व्यक्ति ने प्रकोपन दिया है या तो उसकी हत्या होनी चाहिए या दुर्घटना बस किसी अन्य व्यक्ति की हत्या हो जाए, दुर्घटना बस अन्य व्यक्ति की हत्या हो जाए तो भी आपको प्रथम अपवाद का लाभ मिल जाएगा। अब यहां पर यह क्या लागू होता है, तो देखिए यहां पर जिस व्यक्ति ने प्रकोपन दिया उसकी हत्या नहीं हुई, हत्या सी की हुई जो बी का भाई है, प्रकोपन देने वाले का भाई है, तो सी की हत्या हुई, यानी कि जिस व्यक्ति ने प्रकोपन दिया उसकी हत्या नहीं हुई। दूसरी बात, सी की हत्या क्या दुर्घटना बस हुई? भाई यह भी तो लाभ हो सकता है कि अचानक और गंभीर प्रकोपन मिलने पर जिस व्यक्ति ने प्रकोपन दिया है उसकी हत्या हो या किसी अन्य व्यक्ति की दुर्घटनावश हत्या हो जाए। तो क्या यहां पर सी की हत्या जो अन्य व्यक्ति के अंदर अंतर्गत आता है, तो क्या सी की हत्या दुर्घटनावश हुई है? तो बिल्कुल नहीं हुई है, क्योंकि उसने साहस सी की मृत्यु कारित की है, दुर्घटना बस यहां पर सी की मृत्यु कारित ही नहीं होती है, तो इसलिए प्रथम अपवाद का इसे लाभ नहीं मिलेगा। और जब इसे प्रथम अपवाद का लाभ, धारा 300 के प्रथम अपवाद का लाभ नहीं मिलेगा, तो फिर वो हत्या का दोषी होगा। तो इस तरह से आपका आज के बाद कंफ्यूजन नहीं रहेगा और धारा 300 का अपवाद भी आपको स्पष्ट हो गया होगा कि इसका लाभ लेना है तो दो ही बातें ध्यान रखना है, जिस व्यक्ति ने प्रकोपन दिया है या तो उसकी हत्या हो या किसी अन्य व्यक्ति की हत्या ऐसे गंभीर और प्रकोपन या आत्मनियंत्रण की स्थिति खोते खो, खोते हुए किसी अन्य व्यक्ति की दुर्घटना बस हो जाए, तब उसका लाभ मिल जाएगा। यहां पर दोनों ही स्थितियां नहीं है, जिसने प्रकोपन दिया उसकी हत्या नहीं हुई और सी की हत्या यहां पर दुर्घटना बस नहीं हुई है, भूल से नहीं हुई है, भूल से हो जाए, दुर्घटना बस हो जाए, तो ऐसी कोई स्थिति यहां पर नहीं है, इसलिए ए यहां पर हत्या का दोषी होगा, ए ने हत्या का अपराध किया है। तो इस तरह से हम इस समस्या को हल कर सकते हैं। थोड़ा सा थोड़ा सा आपको जुडिशियल माइंड लगाना है। धारा 300 का अपवाद प्रथम अब आपको मेरे ख्याल से रट जाना चाहिए। कहीं भी आप इसको अप्लाई करिए, अगर ये अप्लाई होता है तो आप उसको लाभ दीजिए, अगर ये अप्लाई नहीं होता है तो आप उसको दोषी ठहराइए। तो कैसा लगा ये वीडियो? इस तरह के वीडियो मैं लगातार दे रहा हूं। अगर इस तरह के वीडियो आपको लगातार चाहिए तो आप मेरे चैनल judicial exam watcher को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कमेंट भी कर सकते हैं, और अगर आपका स्वभाव भला करने का है तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। Thank you for watching.